राहूल गांदी ने जिस तरह से प्रदान मंत्री जी के उपर चोकिदार चोर है कर नारदेकर जो आरोब लगाई यह सारे आरोब आशिकता यह है देखाल जो फाइटर प्लेयर भीजा गया इसका सोधा 2007 में शुरू हुआ था उस सब्सक्राइब को कोई कमिशन नहीं मिला इसलिए उन्होंने उस सोधे को फाइदल नहीं कि और अटका यह रखा चैब मोदी जी प्रदान मंत्री बने तब यह फाइल वह उनके पास गई तब मोदी जी ने वापस यह है उस सोधे को चलू किया और रभाल की आविशक्ता म सब्सक्राइब करने उसके दोजार साथ से लेके दोजार चुदा बना तक आप जाते हैं कि साथ-ाठ साल में इतनी रेटे बढ़ गई इसके कुछ सोधा महिंगा हुआ और इसके लावा भी कई चीजह इसी जो इन्होंने सोधे बते नहीं की भूबात में निसाहिले या जो और देश की सुरुख्षा का जयान नहीं रखा और पहले जब इन्होंने वहाँ से जाज कराने के लिए कहा तो सीबिया की जाज नहीं हुई तब यहाँ सुप्रीम कौर्ट में गए सुप्रीम कौर्ट ने उससमें भी इनके तर्क सुप्ये कहा कि अब इसमें जाज की कोई जाचका नहीं है सुप्रीम कोट में गया रभी गुरुवार को सुप्रीम कोट को फेसला आया राजानि जिब शेकर कह रहा है कि तोकीदार चोर में प्योर है वहां उनसे माफी मांगने में कहा गया अब भारती जंता पार्टिनास पुरे देश भर में इस अक्षम में अपड़ाब के लिए गाउल गौंदी से मांग की है कि देश की भावनाओं को आहत करने के लिए देश के प्रधान मंतिर को बद्राम करने के लिए जूता अरोप लगाने के लिए अब देश से चाहिके रूप से माफी मावे और इसे लिए अज़गे करने के लिए